प्रतापगढ़ जिले के नारकोटिक्स विभाग में अफीम लाइसेंस वितरण के दौरान किसानों से नामांतरण और लाइसेंस वितरण में अवैध वसूली की शिकायत पर चित्तौड़गढ़ सांसद CP Joshi कार्यालय में पहुंचे, जहां किसानों और मुखियाओं से अवैध वसूली की शिकायत पर सांसद CP Joshi ने अधिकारियों और कर्मचारियों को लताड़ लगाई और इस दौरान वहां तैनात दैनिक श्रमिक की शिकायत पर उसे बुलाकर थप्पड़ जड़ने का ये वीडियो भी वायरल हो रहा है, जिसमें सांसद जोशी भ्रष्टाचार की शिकायतें मिलने की बात कहते हुए नाराजगी जता रहे हैं। विभाग के अधिकारी और कर्मचारी भी वहां मौजूद थे। किसानों ने बताया कि यहां रखे गए दैनिक श्रमिक की ओर से रुपए मांगे जा रहे हैं और इस पर सांसद ने एक श्रमिक को बुलवाया और नामांतरण लाइसेंस जारी करने की एवज में रुपए मांगने की शिकायत के बारे में पूछा और इस पर श्रमिक ने पाँच हजार रुपये लेने की बात कही, तो वहीं पीछे से लोगों ने पंद्रह हजार और इससे ज्यादा भी रुपए लेने का आरोप लगाया। इस पर गुस्साए सांसद ने श्रमिक को थप्पड़ जड़ दिया और इसके साथ ही विभागीय अधिकारियों और कर्मचारियों को इसे लेकर चेतावनी भी दी गई। तो ये वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है। किस तरीके से अवैध वसूली पर रिश्वत मांगने के मामले में सांसद जोशी ने गुस्से में श्रमिक को थप्पड़ जड़ दिया। तो शिकायत के बाद आपको बता दें सांसद यहाँ पहुंचे थे, लेकिन जिस तरह से वीडियो वायरल हो रहा है कि श्रमिक के पैसों के लिए हाँ करने पर उसे जिस तरह सांसद ने थप्पड़ जड़ा है, उसके बाद अब सवाल यही उठ रहे हैं क्योंकि इतने अधिकारी और कर्मचारी वहां पर मौजूद थे तो निर्देशित भी किया जा सकता था, सख्ती की कार्रवाई भी की जा सकती थी, लेकिन इस तरह से सरेआम सबके सामने यो थप्पड़ मारना और वो भी एक दैनिक श्रमिक को, क्योंकि इस पूरी कार्रवाई में कहीं ना कहीं जो लिप्तता है वो ऊपर तक नजर आती है। ऐसे ही ये रिश्वत का खेल नहीं चलता है, तो ऐसे में जो ऊपर के अधिकारी हैं वो बच निकलते हैं। तो इस पूरे मामले की जांच की कार्रवाई के निर्देश देने चाहिए थे सांसद को, लेकिन इस तरह से सबके सामने एक दैनिक श्रमिक को थप्पड़ मारना क्या ये सही है? और यही वीडियो सोशल मीडिया पर अब काफी वायरल हो रहा है। क्या एक श्रमिक को थप्पड़ मारने के बाद ये अवैध वसूली और रिश्वत का जो खेल है ये खत्म हो जाएगा?